अजीबोगरीब स्थिति में मिला बीएससी सेकेंड ईयर के छात्र का शव। लड़की के भेस में पंखे पर लटक रही थी लड़के की लाश। हाथ बंधे थे, आंखों पर पट्टी लिपटी थी। यही नहीं, शव के आसपास खून भी बिखरा हुआ पड़ा था। सुसाइड या मर्डर? नमस्कार, मेरा नाम है मृत्युंजय त्रिवेदी और आप देख रहे हैं अमर उजाला। इंदौर के रणजीत सिंह कॉलेज में बीएससी सेकेंड ईयर के स्टूडेंट का शव फंदे पर लटका मिला। खंडवा नाका इलाके में 17 मई की देर रात की घटना है। मृतक छात्र ने महिलाओं जैसी साड़ी पहन रखी थी और उनकी ही तरह उसका मेकअप भी था। आपको बता दें कि मृतक के दोनों हाथ बंधे हुए थे और आंख पर पट्टी भी थी। वहीं पुलिस को शव के आसपास खून भी बिखरा मिला है। अब सवाल उठता है कि छात्र ने सुसाइड किया है या किसी ने मारकर लटकाया है। पुलिस को प्रारंभिक जांच में मामला संदिग्ध नजर आ रहा है और इन्हीं सब पहलुओं को देखते हुए जांच जारी है। पुलिस ने बताया कि पुनीत त्रिभुवन दुबे निवासी रायसेन, उम्र 31 साल, इंदौर में पढ़ाई करने के लिए आया था। खंडवा नाका इलाके की एक मल्टी में किराए से रूम लेकर रह रहा था। पिता त्रिभुवन ने कहा कि 17 मई की देर रात उसे कॉल किया तो उसने फोन नहीं उठाया। इसके बाद उन्होंने इंदौर में ही रहने वाले एक परिचित से बेटे के घर जाकर बात कराने के लिए कहा, जिसके बाद इस पूरी घटना की जानकारी मिली। आठ दिन पहले ही पुनीत ने इसी बिल्डिंग में अपना रूम बदला था। परिवार के लोगों ने बताया, पहले वो दोस्तों के साथ रहता था। परिवार ने उन दोस्तों से भी बात की। दोस्तों का कहना था कि पुनीत इस तरह कभी नहीं रहता था। उसे देखकर हमें भी आश्चर्य हुआ। पिता को भी इस बात पर यकीन नहीं हो रहा है। उनका कहना है कि दो महीने पहले ही पुनीत का जन्मदिन था। मां विभूति उससे मिलने इंदौर गई थी। काफी दिन उसके साथ रही, लेकिन कभी उसके साथ वेशभूषा का बदलाव नहीं देखने को मिला। वो लड़कों जैसे ही कपड़े पहनता था। परिजन ने पुलिस को पुनीत की हत्या की आशंका जताई है। पुलिस इस पूरे मामले की जांच कर रही है। इस घटना को लेकर आपका क्या मानना है, आपको क्या लगता है, हमें कमेंट करके बताइए और बताइए कि क्या कोई व्यक्ति सुसाइड करने से पहले साड़ी पहनेगा, आंखों पर पट्टी बांधेगा, हाथ पैर बांधेगा, महिलाओं जैसा मेकअप करेगा और फिर सुसाइड करेगा? आपको क्या लगता है, कमेंट करके बताइए।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।